आज जिस भर्ती के बारे में बात करेंगे वो TERRITORIAL ARMY की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, कौन-कौन से कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर पाएंगे, इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहां से डाउनलोड करना होगा, सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। फॉर्म को कैसे फिल करेंगे, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। बस दोस्तों, वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, कितनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है, एलिजिबिलिटी क्या आपकी होनी चाहिए, सारी जानकारी आप सभी को मिलेगी दोस्तों। तो बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आइए ले चलते हैं आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर पा रहे होंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नेम आप देख पा रहे होंगे TA, यहाँ पे आर्मी वैकेंसी निकाली गई है। एग्जाम यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एग्जाम डेट TA भर्ती है। अभी तक यानी कि एग्जाम की डेट फिक्स नहीं की गई है। ऑनलाइन माध्यम से बिल्कुल बिल्कुल इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे। ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। इंडिया के किसी भी कोने में आपकी जॉब कहीं भी लग जाएगी। तो दोस्तों बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे कि ये जो भर्ती निकाली गई है वो जोन यानी कि चारों जोनों की तरफ से, यानी कि चारों जोनों के लिए ये भर्ती निकाली गई है। Zone 1st में कौन से जोन आते हैं, सेकंड में कौन से, अ, सेकंड जोन में कि, अ, कौन से राज्य आते हैं और थर्ड में, फोर्थ में सारी जानकारी आप सभी को मिलेगी दोस्तों। जिनको ये, जिन कैंडिडेट को ये नहीं पता है कि हम किस जोन में बिलोंग करते हैं, तो उन्हें टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, सारी जानकारी आप सभी को मिलेगी। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले बात कर लीजिए इस भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस जो निर्धारित किया गया है वो फिजिकल यहाँ पे फिटनेस टेस्ट आपका होगा, पीटी टेस्ट होगा दोस्तों। यहाँ पे फिजिकल यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे फिजिकल टेस्ट भी होने वाला है। एग्जाम यहाँ पे आपका होगा दोस्तों, जो कि रिटन एग्जाम यहाँ पे लिखित परीक्षा आपकी होने वाली है। और यहाँ पे आप सभी को बता दें कि फाइनल मेरिट भी आप सभी को लास्ट में दी जाएगी। इस भर्ती में एज लिमिट के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें 17 वर्ष से 27 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। एज वन यहाँ पे एज में काउंटिंग भी की जाएगी, जो कि यहाँ पे एज में काउंटिंग भी की जाएगी, जो कि 1 जुलाई 2023 से एज में काउंटिंग आपकी की जाएगी। आइए यहाँ पे दोस्तों इस भर्ती की हाइट के बारे में बात कर लीजिए। सबसे पहले फिजिकल टेस्ट के और हाइट के बारे में बात कर ली जाए तो हाइट यहाँ पे 160 सेंटीमीटर की हाइट निर्धारित की गई है। और यहाँ पे आप सभी को बता दें रनिंग जो निर्धारित की गई है 1.6, यानी कि, अ, यहाँ पे 1600 मीटर की रनिंग होने वाली है। बिल्कुल यहाँ पे आप सभी को बता दिया जाए, अ, पाँच मिनट तैंतीस सेकंड में आपको कम-, पाँच मिनट तीस सेकंड में रनिंग भी पूरी करनी होगी। और हाइट के बारे में बा-, बता दें आपको कि पा-, तो पाँच फीट थर्टी फा-, अ, पाँच फीट आपकी हाइट आपकी होनी चाहिए कम से कम।
और यहाँ पे चेस्ट के बारे में आपको बता दिया जाए, चेस्ट यहाँ पे 77 से लेकर 82 के बीच में चेस्ट आपका होना चाहिए। वेट यहाँ पे 50 किलो का वजन आपका होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे पे स्केल यानी कि सैलरी के बारे में आपको बता दिया जाए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि छप्पन हज़ार रुपये से बासठ हज़ार रुपये तक प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी भी आप सभी को दी जाएगी। यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर लीजिए इस भर्ती की एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो आप देख पा रहे होंगे जो कि सोल्जर जीडी पोस्ट के लिए यहाँ पे सिंपल और सिंपल दसवीं की पास की हो परीक्षा फिर भी इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। हर सब्जेक्ट में यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तैंतीस परसेंट से लेकर पैंतालीस परसेंट के बीच में आपके मार्क्स होने चाहिए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ओनली सिंपल और सिंपल दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पास की होनी चाहिए। सोल्जर TA के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उसके लिए सिंपल दसवीं के पास कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। हर सब्जेक्ट में thirty per thirty five percent mark आपके होने चाहिए। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए सोल्जर क्लर्क के लिए यहाँ पे दसवीं पास और यहाँ पे कोई भी दोस्तों बैचलर डिग्री नहीं मांगी है, सिंपल और सिंपल एग्रीकल्चर से आपको कंप्लीट किया होना चाहिए। फिफ्टी से लेकर सिक्सटी परसेंट हर सब्जेक्ट में मार्क्स आपके होने चाहिए। दसवीं और बारहवीं में सिक्सटी से लेकर सिक्सटी से लेकर फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके हर सब्जेक्ट में होने चाहिए। सोल्जर ट्रेड्समैन के पदों पर जो भर्ती निकाली गई उसके लिए आठवीं और दसवीं पास के मार्क्स, आठवीं और दसवीं पास की मार्कशीट आपकी होनी चाहिए। आईटीआई का सर्टिफिकेट भी आप सभी के पास होना चाहिए। दोस्तों आप सभी को और अधिक जानकारी के लिए बता दें कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी चेक कर पाएंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन कहाँ से चेक करना होगा ये वीडियो के लास्ट में आप सभी को बताने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आइए बात कर लीजिए ये जो भर्ती निकाली गई है इसमें आपकी जो ये भर्ती निकाली गई इसमें आपको फ़ीस कैसे यानी कि कितना पे करना होगा। तो यहाँ पे इंडियन आर्मी ये जो TA आर्मी की भर्ती है कुक कुक के पदों पर जो भर्ती निकालेगी उसके जनरल कैंडिडेट के लिए सौ रुपये निर्धारित किए गए हैं। यहाँ पे यहाँ पे आइए बात कर ली जाए जो अदर कैटेगरी के मेल के कैंडिडेट हैं यानी कि एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं, पी एच कैंडिडेट से बिलोंग करते हैं, उनके लिए फ़ीस बिल्कुल फ्री है। और यहाँ पे आप सभी को बता दिया पेमेंट मोड के बारे में बात करेंगे तो credit card, debit card, net banking के माध्यम से आप पेमेंट को भी जमा कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों बिना टाइम गवाए चलिए आपको बता दिया जाए कि इस भर्ती की इंपॉर्टेंट डेट क्या निर्धारित की गई है, तो आप नोटिफिकेशन में चेक कर पा रहे होंगे। इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट 15 जून 2023 है। इस भर्ती की लास्ट डेट यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में चेक कर पा रहे होंगे जो कि दोस्तों 21 जुलाई 2023 है। रनिंग की डेटें अभी तक फिक्स नहीं की गई हैं। एडमिट कार्ड एग्जाम डेट की जानकारी अभी तक कुछ भी नहीं निर्धारित की गई है। जैसे निर्धारित कर दी जाएगी हम आप सभी को वीडियो के माध्यम सबसे पहले बताएंगे। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आप सभी को एक ज़रूरी बात बता दें कि आप अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए ताकि आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम सबसे पहले बता सके। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।